Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों आज की सेशन में पचपन एमसीक्यू क्वेश्चंस लेके आई हूँ। सभी क्वेश्चंस आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक एक क्वेश्चंस को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। फिजिकल एजुकेशन के किसी भी कॉम्पिटिशन एग्जाम का यदि आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल से जुड़ जाइए। सभी प्रकार के वीडियोज मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं। थ्योरी सेशन चैप्टर वाइज एक एक चैप्टर का मैंने अच्छे से कंप्लीट प्रिपरेशन कराया हुआ है and chapter wise M C Q practice भी कराया हुआ है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस कराया हुआ है। एंड दोस्तों इंग्लिश हिंदी दोनों में मैंने चैप्टर वाइज एक एक चैप्टर का मैंने प्रैक्टिस कराया हुआ है B P S C T R E two में। एंड दोस्तों मैं दो हज़ार चौबीस के all physical education competition exam के लिए यह चौहत्तरवां प्रैक्टिस सेट है, पचहत्तरवां है दोस्तों। तो दोस्तों डेली बेसिस पे मेरे साथ बने रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। एग्जाम कभी भी हो, जब आपका प्रिपरेशन परफेक्ट रहेगा तभी एग्जाम निकलेगा दोस्तों, ठीक है। Practice makes a man perfect, जो है आपका प्रैक्टिस ही आपको महान बना सकता है। और धैर्य जो है और कंसिस्टेंसी लगातार, जानते हैं दोस्तों बूंद बूंद करके घड़ा भरता भरता है। एक बार ही आप पत्थर पे पानी गिराएंगे पत्थर को कोई असर नहीं पड़ता है, बट एक एक बूंद बूंद करके वो डेली बेसिस पे गिरता है तो वो पत्थर को भी वो पानी तोड़ देता है। तो लगातार में बहुत बड़ा शक्ति होता है दोस्तों। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, कौन से निम्नलिखित विटामिन को सूरज की किरणों से भी प्राप्त किया करते हैं? वेरी इजी क्वेश्चन है। विटामिन डी होता है, जबकि विटामिन डी के बारे में आपको अंदर तक नॉलेज रखना है कि उसके बारे में कोई भी क्वेश्चन पूछे आपको गलत नहीं होना चाहिए। तो विटामिन डी को रासायनिक भाषा में कैल्सीफेरॉल कहते हैं। इसको विटामिन डी को anti rachytic vitamin, natural vitamin, kidney hormone आदि नामों से जाना जाता है। और इसमें प्रमुख रूप से दो माना जाता है, vitamin D two and D three. Vitamin D two को अर्गोकैल्सीफेरॉल और विटामिन डी थ्री को कोलेकैल्सीफेरॉल कहा जाता है। विटामिन डी टू जो जिसे अर्गोकैल्सीफेरॉल कहा जाता है, जिसकी कमी से टिटेनी नामक रोग होता है, अस्थियों में ऐंठन होती है। विटामिन डी थ्री जिसे कोलेकैल्सीफेरॉल कहा जाता है, जो सूर्य की सीधी किरणों से प्राप्त होती है। विटामिन डी थ्री यानी कोलेकैल्सीफेरॉल की कमी से बच्चों में रिकेट्स और वयस्कों में osteomalacia, osteoporosis, type two diabetes हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थियों के क्या कार्य हैं दोस्तों? तो अस्थियों का कार्य क्या है? ये हमारे शरीर की जितने भी कोमल कोमल अंगे हैं अंदर, उन सब की सुरक्षा करने का कार्य करता है हड्डियां।
नेक्स्ट दोस्तों, छोटी आंत यानी स्मॉल इंटेस्टाइन के पहले भाग को क्या कहते हैं? तो तीन भाग होता है छोटी आंत का, डेडुनम, जेजुनम, इलियम, ठीक है। और जो डेडुनम जो है पहले भाग को डुडिनम कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ख राइट है। डेडुनम में ही जो बड़े आमाशय यानी स्टोमच से खाना सबसे पहले भोजन जो है लुगदी बनकर एस सी एस लुगदी बना करके भेजता है छोटी आंत के पहले भाग डोडिनम में। और डोडिनम में जो है आपका पित्ताशय नली और अग्नाशय नली जुड़ी होती है, जहाँ पे सभी हार्मोन्स एंजाइम आकर के भोजन का पाचन करते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, ऊतक यानी टिश्यू के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो ऊतक यानी टिश्यू के अध्ययन को हिस्टोलॉजी कहा जाता है, जबकि मांसपेशियों के अध्ययन को मायोलॉजी, कोशिकाओं के अध्ययन को साइटोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉल एंड सॉकेट जोड़ के चारों ओर मूवमेंट्स होता है। दोस्तों बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट ऐसा है जिसमें सभी प्रकार के मूवमेंट्स संभव होता है दोस्तों, जैसे कि flexion, extension movement, rotation, circumduction movement, hyper extension, उपरोक्त सभी मूवमेंट्स होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ी मांसपेशी यानी लार्जेस्ट मसल्स क्यों है? यहाँ लार्जेस्ट पूछा है, लॉन्गेस्ट नहीं पूछा है, लंबा नहीं पूछा है। दोस्तों शब्दों पर ध्यान दीजिएगा, नहीं तो इजी से इजी क्वेश्चन भी गलत हो जाता है ओवर कॉन्फिडेंस में, इसलिए ध्यान से पढ़िएगा। बड़ी मांसपेशी यानी लार्जेस्ट मसल्स है ग्लूटियस मैक्सिमस हमारी कुल्हे की, और जबकि लॉन्गेस्ट यानी सबसे लंबी मसल्स होती है हमारी जांघ की सार्टोरियस, शॉर्टेस्ट यानी सबसे छोटी मसल्स होती है हमारी कान की स्टेपिडियस, एंड स्ट्रांगेस्ट यानी सबसे मजबूत मसल्स होती है हमारे निचले जबड़े की मसेटर मसल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलर मांसपेशी है। तो दोस्तों टेलर मांसपेशी जिसे पट्टा पेशी भी कहा जाता है, ये सार्टोरियस है हमारी जांघ की। नेक्स्ट दोस्तों, लाल रक्त कोशिकाओं यानी आर बी सी का निर्माण जो है, रेड ब्लड सेल्स का निर्माण कहाँ होता है? तो जो हमारी लंबी हथियों अस्थियों के खोखला भाग होता है जिसे हैवर्सियन नाल कहते हैं, उसी के अंदर बोन मैरो होता है। तो बोन मैरो यानी अस्थि मज्जा के द्वारा लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण होता है, जबकि भ्रूणावस्था में लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण यकृत यानी लीवर में होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर के भार का कितना परसेंट भाग स्वैच्छिक मांसपेशियां यानी कि वॉलेंट्री मसल्स यानी कि स्केलेटल मसल्स का होता है। जैसे कि दोस्तों आप जानते हैं कि हमारे शरीर के कुल भार का पैंतालीस परसेंट भाग वही मांसपेशियों का है, जिसमें से तीन प्रकार की मांसपेशियां होती है, voluntary, involuntary and cardiac muscles यानी ऐच्छिक, अनैच्छिक और हृदय पेशियां, जिसमें से ऐच्छिक पेशियां वॉलेंट्री मसल्स जिसे स्केलेटल मसल्स कहते हैं, उसका भार पैंतालीस परसेंट में से चालीस परसेंट केवल स्वैच्छिक मांसपेशियों का ही होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका में ऊर्जा उत्पादन का सक्रिय साधन स्थान कौन सा है? तो आप जानते हैं पावर हाउस ऑफ सेल किसे कहा जाता है, कौन ऊर्जा उत्पादन करता है कोशिका में? तो माइटोकॉन्ड्रिया, इसको पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है। जैसे कि जो हम ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं, जो एल्वियोलाई फेफड़ों के एल्वियोलाई में गैसों का आदान प्रदान होता है और जो पल्मोनरी धमनी होती है दो, दोनों फेफड़ों में भेजती है अशुद्ध रक्त को शुद्ध होने के लिए, वहां पे जो है आर बी सी में जो हीमोग्लोबिन होता है ऑक्सीजन को लेकर के जाता है कोशिकाओं तक। कोशिकाओं में जाकर के सबसे पहले वो कोशिका द्रव्य में जाता है जहाँ पे अनॉक्सी श्वसन होता है, जहाँ पे टू ए टी पी का निर्माण होता है, टू पायरुविक अम्ल का निर्माण होता है। वही जाता है माइटोकॉन्ड्रिया में जहाँ पे वो छत्तीस ए टी पी का निर्माण करता है और ऊर्जा का निर्माण करता है, जो ग्लूकोज का विखंडन करके ऑक्सीजन की उपस्थिति में ऊर्जा का निर्माण करता है एरोबिक रेस्पिरेशन के द्वारा। ठीक है, तो माइटोकॉन्ड्रिया विशेष एंजाइम होती है जिसकी उपस्थिति में ग्लाइकोलिसिस से प्राप्त जो है टू पायरुविक अम्ल का माइटोकॉन्ड्रिया पूर्ण ऑक्सीडेशन होता है। और यहाँ पे इस प्रकार कोशिकीय श्वसन, आंतरिक श्वसन में ग्लूकोज, एक ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीजन ऑक्सीकरण पर दो ए टी पी ग्लाइकोलिसिस प्रक्रिया में अनाक्सी श्वसन के द्वारा कोशिका द्रव्य में बनता है और छत्तीस ए टी पी माइटोकॉन्ड्रिया में क्रेब्स चक्र के द्वारा बनता है एरोबिक रेस्पिरेशन में। तो कुल अड़तीस ए टी पी का निर्माण होता है। नेक्स्ट है, श्वास लेते समय हमारे फेफड़ों के अंदर का दबाव यानी प्रेशर कैसा होता है? तो दोस्तों जब हम श्वास लेते हैं तो बाहर का वायु अंदर जाता है और वायु और हवा का सिद्धांत होता है कि उच्च दाब से निम्न दाब की ओर हमेशा जाता है, यानी कि बाहर से अंदर जा रहा है, इसका मतलब कि बाहर उच्च दाब है तो अंदर का कौन सा दाब रहेगा, निम्न दाब रहेगा, याद रखिएगा। तो जब हम श्वास को अंदर लेते हैं तो उस समय जो है हमारा जो इंटरकॉस्टल मसल्स होती है वह सिकुड़ती है, जिसके कारण डायफ्राम नीचे चला जाता है, फेफड़े का आयतन में बढ़ जाता है और वायु दाब कम हो जाता है, बाहर से वायु अंदर आने लगती है इंस्पायरेशन में, तो यहाँ पे घटता है। वही एक्सपायरेशन में क्या होगा कि डायफ्राम फैलता है, इंटरकॉस्टल मसल्स फैलता है और डायफ्राम नीचे चला जाता है, ऊपर चला जाता है और फेफड़ों में कम जगह बढ़ता है और वायुदाब ज्यादा हो जाता है फेफड़ों में और बाहर कम वायुदाब रहता है। इस प्रकार जो है अंदर से वायु बाहर निकाल निकलने लगते हैं, एक्सपायरेशन होने लगता है। ठीक है, तो श्वास लेते समय फेफड़ों के अंदर का दबाव घटता है और बाहर निकालते समय फेफड़े के अंदर का दबाव बढ़ता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, मांसपेशियां मानव शरीर को प्रदान करती हैं। तो दोस्तों आंतरिक अंगों की सुरक्षा तो हड्डियां करती हैं, लेकिन एक प्रकार का आकृति बना, सुंदर शरीर का आकृति बनाती है आपका मांसपेशियां, शेप प्रदान करती हैं।
नेक्स्ट है, व्यायाम का रक्त प्रवाह संस्थान पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो दोस्तों जब भी हम कोई एक्सरसाइज या फिजिकल एक्टिविटीज करते हैं तो सभी प्रकार से हमारा ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, हृदय जो हृदय की स्ट्रोक क्षमता होती है वो भी बढ़ता है, तो स्ट्रोक आयतन में वृद्धि होता है, हृदय के आकार में वृद्धि होता है, कोलेस्ट्रॉल के स्तर में भी वृद्धि होता है। उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ग्राम प्रोटीन में कितनी कैलोरी ऊर्जा होती है? तो दोस्तों एक ग्राम प्रोटीन से चार पॉइंट एक कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है और एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से भी चार पॉइंट एक कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है, जबकि एक ग्राम वसा से नौ पॉइंट एक कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, द्वितीयक वायु यानी सेकेंडरी विंड यानी सेकेंड विंड के लक्षण क्या होते हैं? तो सबसे पहले तो आपको जानना है कि सेकेंड विंड होता क्या है। मैंने कई बार आपको बताया हुआ है कि सेकेंड विंड क्या होता है। तो दोस्तों सेकेंड विंड जो होता है, एक ऐसी स्थिति आती है जिसमें एक व्यक्ति मांसपेशी या अभ्यास के दौरान, मांसपेशी क्रिया या अभ्यास के दौरान या दौड़ते समय कुछ समय पश्चात बेचैनी सी महसूस होने लगता है। जैसे कि लगता है कि अब इसके आगे हम नहीं दौड़ पाएंगे, इसके आगे हम काम नहीं कर पाएंगे। जैसे सिर में दर्द, चक्कर आना, उल्टी आना, थकान और कुछ क्षणिक कुछ क्षण के पश्चात हम रुक जाएंगे, उसके पश्चात सामान्य स्थिति में आ जाते हैं। उसी को जो एक क्षण मात्र आपको लगता है कि अब इससे आगे हम कार्य नहीं कर पाएंगे, चक्कर आने लगता है, इस प्रकार के सिम्टम्स आते हैं, उसे सेकेंड विंड कहते हैं। तो इसके लक्षण होते हैं सिर में दर्द, त्वचा पीली हो जाना, छाती और मांसपेशियों में दर्द। उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सीजन ऋण यानी ऑक्सीजन डेप्ट शब्द का आविष्कार किसने किया था? तो दोस्तों इसका आविष्कार किया था ए वी हिल ने। ऑक्सीजन डेप्ट यानी ऑक्सीजन ऋण होता क्या है कि आराम की स्थिति में एक मिनट में जितना ऑक्सीजन को हम ग्रहण करते हैं उसके हम मेजर कर लेंगे, उसके पश्चात हम एक्टिविटी करेंगे, फिजिकल एक्टिविटी, उसके बाद जो रिकवरी के फेज होगा एक्टिविटी के बाद उस समय रिकवरी के समय एक मिनट में जितना ऑक्सीजन की मात्रा ग्रहण करेंगे उसको नोट करेंगे। फिर आराम के समय और रिकवरी के समय दोनों के ऑक्सीजन की मात्रा को हम घटा देंगे, उसी को जो आएगा वो ऑक्सीजन डेप्ट होगा। नेक्स्ट दोस्तों, एड्स किसके माध्यम से संचालित होता है? तो कई बार आपको बताया गया है कि वो एड्स केवल तीन माध्यम से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जाता है। एक रक्तदान द्वारा, एक माता के अंदर शिशु है उसमें चला जाता है, और एक असुरक्षित यौन संबंध। ठीक है, तीन के द्वारा तीसरा कोई चौथा कोई ऑप्शन नहीं होता है, यहाँ रक्तदान द्वारा आपका राइट आंसर होगा।
ठीक है, यहाँ वायरस द्वारा फैलने वाला रोग है एड्स, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर की टूटी फूटी मांसपेशियों को ठीक करने के लिए निम्न में से क्या आवश्यक है? जो भी हमारी टूट फूट है, घाव है, कोशिकाओं की मरम्मत है, इसका निर्माण करने का काम करता है हमारा प्रोटीन, और ऊर्जा प्रदान करने का काम करता है कार्बोहाइड्रेट एंड वसा, और विटामिन एंड खनिज लवण जो है हमारे शरीर की रक्षा करते हैं रोगों से। नेक्स्ट है, मनोरंजन क्रियाओं का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? तो मनोरंजन, रिक्रिएशन, री मतलब पुनः और क्रिएशन मतलब निर्माण करना, यानी पुनः निर्माण करना। ठीक है, तो यानी खोई हुई शक्ति को पुनः प्राप्त करना मनोरंजन का मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित क्रियाओं में से कौन सी मनोरंजन नहीं मानी जाती है? तो दोस्तों यहाँ पे टिकटें इकट्ठा करना, अपने मन से क्रिकेट खेलना, ताश खेलना योगा मनोरंजन के अंतर्गत आता है, बट योगासन करना नहीं आता है। नेक्स्ट है, खेल की यह परिभाषा किसने दी है कि खेल एक स्वैच्छिक तथा स्वयं के द्वारा की जाने वाली गतिविधि है। इस बात को कहे हैं स्टर्न ने, मोस्ट इंपॉर्टेंट परिभाषा है यह, इस डिफिनेशन को याद रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत में खेल को माना जाता है। दोस्तों भारत में खेल को उद्देश्य रहित क्रिया माना जाता है। नेक्स्ट है, कौन से प्रकार का खेल काम और आनंद नहीं है? तो दोस्तों फुर्ती से चलना, स्वास्थ्य के लिए साइकिल चलाना, लंबी ड्राइविंग करना, ये सभी काम और आनंद है, बट धूप सेकना यह कोई काम आनंद नहीं है। नेक्स्ट है, आम लोगों को किस प्रकार का कैंप अधिक से अधिक आनंददायक होता है? दोस्तों सबको प्राकृतिक कैंप जो है सबसे अच्छी आनंददायक होता है। नेक्स्ट है, कैंप के खेल निम्न में से किसके अनुकूल होना चाहिए? तो दोस्तों जो भाग ले रहा है कैंप प्रतिभागी उनके अनुकूल होना चाहिए। नेक्स्ट है, कैंप लगाने के लिए आवश्यक क्या है? दोस्तों कोई भी काम हो जो आपका उद्देश्य है, लक्ष्य है, उसको प्राप्त करने वाला ही होना चाहिए, अदरवाइज जो बेकार होता है। तो कैंप लगाने के लिए आवश्यक है कि यह उद्देश्यों को प्राप्त करने वाला होना चाहिए। नेक्स्ट है, नेतागिरी के गुण प्राप्त करने का सबसे उत्तम साधन कौन सा है? तो दोस्तों कैंप का प्रबंधन करने से नेतृत्व की क्षमता सबसे अच्छा विकसित होता है। नेक्स्ट है, निम्न में से एक अच्छे नेता के गुण कौन से नहीं है? याद रखिएगा कौन से नहीं है। तो वह ज्ञानवर्धक होना चाहिए, सही बात है, एक अच्छा नेता में अच्छा ज्ञान होना चाहिए, उसका अच्छा व्यक्तित्व होना चाहिए, पर्सनालिटी भी अच्छा होना चाहिए, वह एक अच्छा व्यवस्थापक प्रबंधकर्ता होना चाहिए, बट वह अनन्य शासक नहीं होना चाहिए क्योंकि उसमें क्रूरता आ जाएगी। ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, योग आसनों द्वारा निम्नलिखित स्वास्थ्य का कौन सा घटक अच्छा विकसित होता है? दोस्तों कई बार मैंने बताया हुआ है, जहां भी योगासनों की बात हो गई वहां फ्लेक्सिबिलिटी यानी कि लचीलापन हमेशा विकसित होगा। ठीक है, फ्लेक्सिबिलिटी यानी लचीलापन। नेक्स्ट दोस्तों, शवासन से क्या लाभ है? शवासन दोस्तों ये आपका ब्लड सर्कुलेशन को मिनिमम करता है, साधारण बना के रखता है, शरीर को शिथिलता प्रदान करता है, आरामदायक आसन होता है, शिथिलता प्रदान करता है। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों कि योग सूत्र का लेखक कौन है? तो दोस्तों महर्षि पतंजलि ने योग सूत्र लिखा हुआ है, जिसमें इन्होंने मन और आत्मा की शुद्धि के लिए, शरीर की शुद्धि के लिए अष्टांग योग आठ मार्ग बताए हुए हैं, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से प्राणायाम है। तो दोस्तों यहाँ पे पद्मासन ध्यानात्मक आसन है, शवासन आरामदायक आसन है, त्राटक एक शुद्धि क्रिया है जो षटकर्म के अंतर्गत नेति, धोती, नौली, वस्ती, त्राटक, कपालभाति के अंतर्गत आता है, जबकि उज्जायी क्या है, एक प्रकार का प्राणायाम है। नेक्स्ट है, रक्त रक्तचाप उपचार के लिए सबसे ज्यादा कौन सा आसन कारगर है? तो रक्तचाप ब्लड प्रेशर के उपचार के लिए सबसे अच्छा आसन है शवासन। इसको मृत्यु आसन भी कहा जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, आसन किस प्रकार के योग के अंतर्गत आते हैं? तो जो भी आसन है वो हठ योग के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, भुजंगासन किस बीमारी के लिए लाभदायक होता है? तो दोस्तों भुजंगासन यानी कि सांप की तरह आप पीछे की तरफ हो जाते हैं, केवल आपका पेट वाला भाग जो है और घुटना सब जमीन पर सटा हुआ होता है, आपका जो आगे वाला वक्ष वाला भाग होता है वो ऊपर उठा हुआ होता है और पीछे की तरफ देखते हैं, इससे हमारा दमा अस्थमा जो है रोग सही होता है। नेक्स्ट दोस्तों, निम्न में से कौन सा आसन अधोमुख स्थिति में किया जाता है? तो दोस्तों शलभासन जो है अधोमुख स्थिति में कहा किया जाता है। आधा मुख हमारा ऊपर उठा हुआ रहता है और हम दोनों हाथ नीचे की तरफ बांध करके दोनों पैरों को ऊपर उठाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कैंप लगाने के लिए सर्वोत्तम मौसम कौन सा है? तो भारत में कैंप लगाने का सबसे सर्वोत्तम मौसम होता है बसंत ऋतु।
लेमू है।
हाँ। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, L N I P E में परास्नातक उपाधि पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री कब से आरंभ की गई थी? तो दोस्तों L N C P E की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में ग्वालियर मध्य प्रदेश में किया गया था और जिसमें पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री की शुरुआत जो है उन्नीस सौ तिरसठ से प्रारंभ हुआ। कब? उन्नीस सौ तिरसठ से। नेक्स्ट दोस्तों, टर्नवेरियन आंदोलन को शुरू किया गया था। तो टर्नवेरियन आंदोलन को शुरू जर्मनी में फ्रेडरिक लुडविग जान के द्वारा किया गया था।
नेक्स्ट है, बैरन पियरे डी कुबर्टिन का नाम संबंधित है। तो बैरन पियरे डी कुबर्टिन का नाम जो है आप सबको पता है, आधुनिक ओलंपिक खेल को इन्होंने शुरुआत किया अठारह सौ छियानवे एथेंस के पैनाथेनिक स्टेडियम में, इसलिए उनको आधुनिक ओलंपिक खेलों का पितामह कहा जाता है। कि आधुनिक ओलंपिक खेलों से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉर्ज विलियम ने किस वर्ष वाई एम सी ए की स्थापना की थी? तो दोस्तों जॉर्ज विलियम ने छह जून अठारह सौ चौवालीस में इंग्लैंड में सबसे पहले Y M C A Young Man Christian Association की स्थापना की लंदन में, और उसके बाद अमेरिका में अठारह सौ तिरासी में स्प्रिंगफील्ड कॉलेज में वाई एम सी ए प्रशिक्षण की शुरुआत हुआ। उसके बाद अमेरिका से आए हुए विशेषज्ञ हैरी क्रोबक के द्वारा उन्नीस सौ बीस में भारत में चेन्नई मद्रास में वाई एम सी ए college की स्थापना किया गया। इसलिए भारत में शारीरिक शिक्षा का पितामह हैरी क्रोबक को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंडीशनिंग और रिफ्लेक्स थ्योरी किसके द्वारा दी गई? तो कंडीशनिंग अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत पावलोव ने दिया हुआ हुआ जिन्होंने कुत्ते पर प्रयोग किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि परिभाषा यह परिभाषा किसने दी है कि मनोविज्ञान मनुष्य और अन्य प्राणियों के आचरण और मानसिक प्रक्रिया का वैज्ञानिक अध्ययन है? इस बात को कहे हैं क्रुक्स और स्ट्रेन ने, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोनरी धमनी किससे संबंधित है? तो दोस्तों हमारे हृदय से एक महाधमनी एरोटा बाएं निलय से निकली हुई होती है, एरोटिक वाल्व के रास्ते, जहां से शुद्ध रक्त धमनियों में जाता है। तो जो एरोटा होता है महाधमनी, जो सबसे बड़ी धमनी होती है, हृदय के कक्ष से सीधी जुड़ी हुई होती है और हृदय ऑक्सीजन युक्त खून इस धमनी और इसकी शाखाओं के द्वारा पूरे शरीर में परिचालित करता है। तो महाधमनी यानी एरोटा का प्रथम शाखा निकलता है कोरोनरी धमनियां, जो हृदय को रक्त संचारण करती है, हृदय की मांसपेशियों को रक्त पहुंचाती है। किससे संबंधित है? तो हृदय से। और दूसरी दूसरी शाखा निकलती है दोस्तों महाधमनी की दाईं और बाईं कैरोटिड धमनियां। जो कैरोटिड धमनियां होता है वो शरीर के सिर और गर्दन के दोनों हिस्सों को खून पहुंचाती हैं। उसके बाद तीसरी शाखा निकलता है दाईं और बाईं सब क्लेवियन धमनियां, जो कंधों और भुजाओं को खून पहुंचाती हैं। उसके बाद एरोटा की कई शाखाएं आंतरिक अंगों में खून पहुंचाती हैं और उदर क्षेत्र में एरोटा के दो शाखाएं बढ़ जाती हैं, दाईं और बाईं इलियक धमनी, जो पेल्विस क्षेत्र में स्थित अंगों को रक्त पहुंचाती है। वही फिर आगे चल करके नीचे टांगों तक चली जाती है, जो फीमोरल धमनी कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोगों की शारीरिक भिन्नता कैसे होती है? तो दोस्तों आपको पता ही है कि जो भिन्नता होती है वो अनुवांशिक होती है, हेरिडिटी होती है। एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में कुछ कुछ लक्षण जाते रहते हैं। तो जो शारीरिक भिन्नता होती है वो अनुवांशिकी अनुवांशिकता के कारण होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक मनोविज्ञान अध्ययन का संबंध है। तो दोस्तों मनोविज्ञान को सबसे पहले आत्मा का विज्ञान कहा गया, फिर मन का विज्ञान कहा गया, उसके बाद चेतना का विज्ञान कहा गया, फिर वर्तमान में इसे व्यवहार का विज्ञान कहा जाता है। तो आधुनिक मनोविज्ञान अध्ययन का किससे संबंध है? तो व्यवहार से। नेक्स्ट दोस्तों, अधिगम यानी लर्निंग के नियम किसने दिया? तो लर्निंग के नियम दिया है थॉर्नडाइक ने, जिन्होंने तीन मुख्य नियम दिए हैं। लॉ ऑफ रेडीनेस यानी तत्परता का नियम, लॉ ऑफ एक्सरसाइज अभ्यास का नियम, लॉ ऑफ सेटिस्फैक्शन या लॉ ऑफ इफेक्ट प्रभाव का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस प्रकार की अभिप्रेरणा यानी मोटिवेशन का सिखलाई में अधिक महत्व होता है? तो दोस्तों कोई भी चीज को आप सीखना है तो अगर दूसरे प्रभावित दूसरे से प्रभावित होकर के बाहरी वातावरण को देख करके अगर सीख रहे हैं तो वो कम समय तक आपको उत्प्रेरित किया रहेगा। लेकिन अब अंदर से, अपने अंदर से जागृति, इच्छा जागृत हुआ है, मोटिवेट होकर के काम कर रहे हैं, तो वो आपको जब तक लक्ष्य तक नहीं पहुंचेंगे तब तक नहीं रुकने देगा। तो सबसे अभिप्रेरणा का सिखलाई में सबसे अधिक महत्व है तो वो आंतरिक अभिप्रेरणा, इंटरनल मोटिवेशन का। अभिप्रेरणा दो प्रकार का होता है, इंटरनल और एक्सटर्नल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लोगों की भिन्नता विद्यमान है। तो कैसे दोस्तों, लोगों की भिन्नता किस प्रकार से विद्यमान है? शारीरिक बनावट में, मनोवैज्ञानिक बनावट में, कला और योग्यता में, सभी व्यक्तित्व परिवर्तनशीलता में। दोस्तों सभी प्रकार के शारीरिक बनावट में भिन्नता है, मनोवैज्ञानिक बनावट में है, कला योग्यता में है, तो सभी व्यक्तित्व परिवर्तनशीलता में लोगों की भिन्नता विद्यमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अच्छा अध्यापन यानी टीचिंग मेथड कौन सा है? तो दोनों, तो सबसे अच्छा टीचिंग मेथड क्या है? दोनों तरफ सक्रियता होना चाहिए दोस्तों। टीचर और छात्र दोनों सक्रिय रहेंगे तो वहां भी सबसे अच्छा अध्यापन होगा। नेक्स्ट है, कक्षा का प्रबंध निर्भर करता है। तो कक्षा का प्रबंध धन की उपलब्धता पर नहीं दोस्तों, सामान की उपलब्धता पर नहीं दोस्तों, कक्षा में छात्रों की संख्या पर नहीं, किस पर निर्भर करता है? सिखाने वाली क्रिया का प्रकार पर, किस प्रकार का क्रिया है उसके अनुसार आप कक्षा का प्रबंध करते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तम प्रस्तुति ढंग है? तो दोस्तों प्रस्तुति ढंग सबसे ज्यादा अच्छा होता है प्रदर्शन। आप करके दिखाइए, फिर वो आपका नकल करेंगे या आपको ऑब्जर्व करेंगे। ठीक है, तो सबसे उत्तम प्रस्तुति ढंग है प्रदर्शन। नेक्स्ट दोस्तों, पाठ्य योजना की भाषा कैसी होनी चाहिए? तो दोस्तों जब तक आपकी पाठ्य योजना की भाषा जो है बहुत विधि पूर्वक और संबंधित होना चाहिए। ठीक है, आप इसका क्वेश्चन का आंसर बहुत सारे लोग कह दे देंगे कि साधारण और समझने लायक, बट आपका बहुत विधि पूर्वक संबंधित नहीं होता तब वो ऑप्शन सही हो जाता। लेकिन पाठ्य योजना हमेशा संबंधित यानी कि विषय से संबंधित होना चाहिए, याद रखिएगा। इस चीज को ध्यान में रखकर इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा तो आपका गलत नहीं होगा। तो बहुत विधि पूर्वक और संबंधित होना चाहिए। किससे संबंधित? कि किस चीज का आप पाठ्य योजना बना रहे हैं, विषय से संबंधित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ्य योजना के उद्देश्य होने चाहिए। तो अभी जस्ट मैंने बताया कि पाठ्य योजना का उद्देश्य क्या होना चाहिए। आप किस चीज पर पाठ्य योजना बना रहे हैं, यानी कि विषय वस्तु पर ध्यान रखकर पाठ्य योजना बनाना चाहिए हमेशा। नेक्स्ट दोस्तों, दृश्य श्रव्य साधन अध्यापक की सहायता करता है। क्यों करता है यह अध्यापक की सहायता? क्योंकि यह उसके पाठ को प्रभावशाली बनाता है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में पचपन M C Q questions. I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। जो भी डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए और इसी तरह प्रैक्टिस करते रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।